वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी न्यू लेटेस्ट वाली।
दोस्तों, आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे first party insurance Kya Hota Hai, third party insurance Kya Hota Hai और हम बीमा कंपनी को सेकंड पार्टी क्यों बोलते हैं। जितने भी डाउट हैं आपके first party को लेकर, सेकंड पार्टी को लेकर, Third party को लेकर, आज सारे इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर हमें पॉलिसी की जरूरत क्यों पड़ती है। जब भी हम अपनी बाइक या कार को लेकर रोड पे जाते हैं तो उसमें कई तरह के रिस्क इन्वॉल्व होते हैं। जैसे हम अपनी बाइक या कार से किसी इंसान को हिट कर दें या फिर किसी की गाड़ी को डैमेज कर दें या फिर किसी की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा दें, तो ऐसे में हम जिम्मेदार होते हैं उस व्यक्ति का नुकसान को भरपाई करने के लिए जिसका नुकसान हमने किया है। तो अल्टीमेटली हमें उसे पैसे देने होते हैं। तो यहाँ पे जो काम करती है, यहाँ पे काम कर, यहाँ पे काम आता है बीमा कंपनी का। बीमा एक तरीके की पॉलिसी है, एक तरीके का कॉन्ट्रैक्ट है आपके और बीमा कंपनी के बीच में, और वो कॉन्ट्रैक्ट ये है कि आप उसे साल में एक फिक्स प्रीमियम देते हो जिसके बदले में वो आपसे जाने या अनजाने में किसी का गाड़ी की डैमेज हो जाती है, किसी की प्रॉपर्टी को नुकसान आप पहुंचा देते हो, तो उसके भरपाई वो आप ना करके बीमा कंपनी उस आपके नुकसान की भरपाई करती है। तो अल्टीमेटली ये प्रोसेस है बीमा कंपनी का। तो आपने सुना होगा first party, second party, third party, आखिर इन्हें ऐसे क्यों बोला जाता है? First party जो होती है वो व्यक्ति होता है जिसके नाम से पॉलिसी हुई हुई होती है, यानी अगर आपने पॉलिसी करवाई हुई तो first party आप हुए, सेकंड पार्टी वो होता है कंपनी को हम बोलते हैं, Third party वो व्यक्ति होता है जिसका नुकसान आपने कर दिया है। तो बेसिकली अब ये आपके समझ में आ चुका होगा कि जो first party है वो आप हैं, यानी जिसके नाम से पॉलिसी है, सेकंड पार्टी कंपनी को, और Third party वो व्यक्ति होता है जिसका आपने नुकसान कर दिया है। तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं Third party के बारे में। Third party जो Insurance होता है उसमें क्या-क्या चीज़ें कवर होती हैं और क्या बेनिफिट होते हैं आपको Third party insurance कराने के लिए। तो सबसे पहले हम बात कर लें, Third party जो Insurance होता है वो चॉइस नहीं है आपकी, वो आपको कराना पड़ेगा, वो मैंडेटरी है। Third party अगर आप बाइक या कार यूज कर रहे हो या फिर चलाते हो तो आपके लिए Third party insurance कराना अनिवार्य है। Third party insurance में मान लीजिए आप अपनी कार से या बाइक से रोड पे जा रहे हैं और सामने आपने अपनी कार से किसी अन्य व्यक्ति को जो है उसको हिट कर दिया, उसकी गाड़ी को आपने डैमेज कर दिया, उसको सीरियस, जो उसका ड्राइवर है उसको भी सीरियस इंजरी हुई है और उसकी गाड़ी भी अच्छी तरीके से डैमेज हुई है और आपकी गाड़ी भी डैमेज हुई है। जो तो Third party होता है वो Third party आपने जिस भी व्यक्ति का नुकसान किया है उसकी गाड़ी और उसकी सीरियस इंजरी को कवर करेगा। आपका जो नुकसान हुआ है, आपका किसी भी तरह की इंजरी हुई है तो वहां पे Third party कवर नहीं की, की जाएगी। आपका जो कोई भी नुकसान है आपका कवर नहीं किया जाएगा, जिसका, जिसने आपको ठोका है उसका आप कवर Third party में ले सकते हो। तो दोस्तों बेसिकली आपको Third party Insurance कराना जरूरी है। Third party में आप एक पीए भी ले सकते हो। बीमा का जो कोई भी एजेंट है आपको नहीं बताता, आप उसमें कुछ प्रीमियम ऐड करा के आप उसमें एक पीए भी ले सकते हो। उससे ये होगा कि आप अगर खुद गाड़ी चला रहे हो, फिर आपकी फैमिली मेंबर में कोई आपके साथ बैठा है, तो आप उस उससे आपकी एक सीरियस इंजरी में मदद हो जाएगी और आप जो है एक फाइनेंशियल चीज़ों से बच सकते हो। तो दोस्तों Third party Insurance कराना बेहद ज़रूरी है और बेनिफिट इसके ये हैं, आपने मान लीजिए किसी को ठोक दिया तो किसी भी तरीके की कानूनी कार्रवाई से आपको बीमा कंपनी के द्वारा बचाव होगा और आपके कोर्ट या कचहरी से बचाव होगा और आपकी जो हॉस्पिटलिटी का खर्चा है वो आपको नहीं देना है। तो बेसिकली Third party Insurance कराना जरूरी है। यही कुछ बेसिस हैं Third party के जिसमें आप, आपको लाभ ना मिलके सामने वाली को पार्टी को लाभ मिलता है। तो दोस्तों अब जान लेते हैं first party Insurance के बारे में। First party को हम comprehensive insurance भी बोलते हैं। जब भी, भी आपने देखा होगा कि पॉलिसी के ऊपर कॉम्प्रिहेंसिव लिखा हुआ है तो बेसिकली वो first party Insurance होता है। First party Insurance में कई तरीके की क्राइटेरिया हैं, जैसे जीरो डेप, एड ऑन। तो इसमें बहुत सी चीज़ें अगर आपने first party zero डेप के साथ कराया है तो उसमें आपको बहुत से बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे कि आपने किसी की गाड़ी को ठोक दिया, उसका भी कवर आपको मिलेगा, उसकी ड्राइवर का कवर भी आपको मिलेगा, आपकी गाड़ी का कवर भी आपको फुल कवरेज आपको मिलेगा और आपका जो है आपका खुद का भी जो सीरियस इंजरी है, मिस हैपन है, वो भी आपको मिलेगी। तो दोस्तों बेसिकली अगर आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है तो भी आपको पूरा जो उसकी कीमत है, गाड़ी की कीमत भी मिलेगी। तो बेसिकली आपको पूरी इसमें पूरी चीज़ें कवर की जाती हैं अगर आपने इसको एड ऑन के साथ कराया है, जैसे कि जीरो डेप के साथ आपने कराया है, एडीआई के साथ आपने कराया है, तो इसमें बेसिकली आपको first in, first party insurance में बहुत सी चीज़ें देखने के लिए मिल जाती हैं, जिसमें first party में हम Third party को भी कंसीडर करते हैं और first party को भी हम कंसीडर करते हैं। लेकिन आपको दो बातों का ध्यान रखना है। अगर आप ड्रिंक एंड ड्राइव करके गाड़ी चला रहे हो तो आपको किसी भी तरह का जो है क्लेम नहीं मिलेगा, आपका वैलिड लाइसेंस नहीं है तो आपको क्लेम नहीं मिलेगा। तो ये बेसिक सी चीज़ है, आप जो है ये देख के ले सकते हैं। दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।